आड्रस बार शॉर्टकट बताने वाली हैं पहले ہं टैप शॉटकट और गूगल फीचर शॉटकट बता चुके तो यहां पर हमने जब यहां लिखा SEO तो अराम सर्ष से related जितनी information की आ गई अब control minus करते हैं हम तो पूरा page दिखेगा और control plus करते हैं तो बड़ा दिखेगा तो हमने बड़ा इसलिए कर रखता है जिससे आप लोगों को सब कुछ दिखें नेक्स हम चलते हैंगे जब हम कोई भी Google Chrome कोई भी सर्च इंजन लिखते तो अगर आपको सर्च इंजन का नाम नहीं पता है तो आप सर्च इंजन का नाम लिख करके उसको सर्च किज़े अब कोई सर्च इंजन अगर आपको दिखता है गूगल बें याहू बाइदू एवल आ आपको काम करना यह सारे सर्च इंजन है तो मान लिखते हैं बिंग बिंग.com अब उसने क्या बोला कि अगर आप बिंग.com किसी सर्च इंजन पर जाते हैं और प्रेस टैब करते हैं तो उस इंजन से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपके पास आ जाती है तो हमने बिंग बिंग.com लिखा यह देखिए आपके सारे टैब दिखने लगे अब आप इस टैब पर जा करके उस साइट से रिलेटेड जितनी वार्णेशन है वो दिख रहे है आप जिस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन पर जाना चाहते हैं उस पर जा सकते हैं देखिए बिंग.com.translator आ बाजकल ट्रेंडिंग है जो आज की ट्रेंडिंग है वो आ रहे हैं तो इस तरह से किसी भी सर्च इंजन में जाके उससे रिलेटेड सारे टैब के बारे में आप लोग जान सकते हैं तो हम लोगने बिंग.com कोल रखा है अब हम लोग चलते हैं इसी में हम लोग खोलते हैं तो याहू इसी में खुल जाएगा यह देखिए सेम तैब में खुलेगा नए में नहीं खुलेगा लेकिन जब हम इसी में लिखते हैं याहू डाट कॉम ऑल्टर एंटर तो यह देखे याहू का दूसरा थाब को जाएगा तो दोनों में डिफरेंश के आज जब कंट्रोल एंटर करेंगे तो सेम तब में और जब alter enter करेंगे तो यूशरे टाव में खुलेगा तो दोनों में डिफरेंस अब हम address बार में जाना चाहते तो control plus 1, alter D और F6 तीन चीज़े करने पर हम address बार में जा सकते हैं चलिए हम लोग F6 दबाते हैं देखिए address बार में जया next tab पे जाते हैं और डी दबाते हैं तो यह तो भी address बार पर जाते हैं नेक्स उसमें जाते हैं control 1 दबाते हैं तो 1 कभी कभी नहीं लेता है यहां पर F6 से आप address बार में आ सकते हैं control 1 दबाने के बाद वो F6 दबाने पर different tab पर जाता है यह देखिए यह F6 से different tab पर हम लोग जाते हैं उसी के तो next है search from anywhere on the page पेज में कहीं भी search करना चाहते हैं हम लोग यहां पर लिखा Google अब Google गो एंटर किया यहां पर कोई वर्ड लिखते हैं SEO यह स्टी ओए चलिए लिख देते हैं तो यह देखिए अब यहां पर हम search engine आ रहा है SEO वर्ड का different चीज आ गई अब हम SEO का हम SEO full form SEO जो भी हम चाहेंगे उसको हम दूड सकते हैं course क्या है SEO tool क्या है यहां पर tools में हम दबा देंगे तो tools related information आ जाएगी तो यह tab system जो इसका है यह बहुत अच्छा है इसमें आपको SEO tool लिस्ट है SEO tools है SEO tool इंडिया है best free SEO tool है अब यहां पर best free SEO tool दबाया तो यहां पर आ जाएगा best free SEO tool तो यहां पर यह देखे यह आ रहा है गूगल ट्रेंड यह सारा कुछ इसको easily find out कर सकते हैं next tip है आपकी कि आप किसी remove prediction from your address बार आपने कोई यह सारी साइट को ली और आप चाहते हैं किसी particular साइट को हटाना यहां पर आईए इस टैब पर और इसमें कम है ना तो आइलाइट नहीं हुआ यहां पर आते हैं आप नीचे दबाएए यह आया यहां पर यह best free SEO tool पर क्लिक करिए और क्या बोल रहा है वो कि जब फ्लेक हो जाए डाउन एरो की तो shift plus delete दबाएए यहां पर shift plus delete दबाएए तो आपका यह देखिए address बार चला जाएगा वो वाला particular जो हमने select किया था अब यहां पर देखिए आ रहा है best free on page optimization tool अब यह different दिया हुआ है उसको पढ़िए आपके page को optimize करेगा यहां पर देखिए डिफरेंट डिफरेंट टूल्स किया है जिससे कि आपके साइट पर traffic यह देखिए आप यहां से जाके पढ़ियो और समझियो जो कि क्या है नेक्स्ट है लास्ट हमारा लास्ट नॉट दलीस control प्रेश एफड़ पर जाएगा तो यहां पर address बार पर आजाए यहां पर डिफरेंट अड्रेश बार पर जाएगा तो इस वाल तो देखिए वीडियो इस कैसा है यह वीडियो ज़रूर बताईएगा और प्लीज अब एक लाइक तुक बंता है कर दीजे उसको और अगर आपको अच्छा लगा हो थैंको